आनंद नगरी सहकारी बैंक चंदरपुर विवादों से शहर में सुर्खियां बटो रहा है तकरीबन तीन से चार उभोगताओं ने आरोप लगाया है कि इन पर कोई लोन ना होने पर भी इन बैंक द्वारा संपत्ती जप्ति का नोटिस प्राप्त हो रहा है जोती मुदलिया नामक महिला ने आरोप लगाते वे का कि उनकी प्रापर्टी मौर्गेज कर उन्होंने किसी और को 40 लाग का लोन दे दिया वहीं एक और उभोकता शरीक परवेज ने आरोप लगाया है कि उनके दादा की नाम पर लोन बताया जा रहा है जबकि उनके दादा की मुर्ट्यू 2017 में हो गई है हमारे समवादाता ने चंदरपूर जाकर बैंक की अध्यक्षी दीपक पारिक से फोन लगा कर संपर करना चाहा तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया बैंक की तरफ से बैंक के मोखे कारिकारी अधिकारी वनकर ने चुपी साधी हुई थी और प्रबंद का सवालों से बसती हुए बस एक ही जवाब था कि मामला न्यायाले में चल रहा है अब सवाल बैंक पर यह उठता है कि ऐसे कितरी और मामले सामनी आएंगे या फिर इसे फिर एक बार छोटा मोटा प्रकरंट समझ कर टाल दिया जाएगा जोती मुदलिया ने साफ क्या दिया है कि अगर उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ तो वह दीपक पारे के घर के सामने आत्भत्या कर लेंगी अपने लोन से सम्द्री Nam अभी तक कोई दस्ता वेज प्रोडियूस नहीं किये यहां तक कि हमारी के इस अभी कापी लोगों के साथ में अधोका किया है जिसमें मेरे घर में मेरे पती के नाम की प्रोपर्टी पर लोन करके इन लोगों ने जबकि लोन होता नहीं था और इनोंने 40 लाग का लोन करके किसी और पार्टी को लेडी को मेरी ही प्रोपर्टी का पैसा दे दिया जिसकी वज़े से इलोन ने हमारे घर को डाल बना के हमारे घर को फसा के आज हमारे घर पर नोटिस लाके खड़ा किया मैं यही चाहती हूँ कि मुझे नयाय मिले नहीं मिला तो मैं दीपक पारे के घर के सामने सुसाइट कर दूँ